नमस्कार दोस्तों क्लास सेवन महारा स्टेट बूर्ड मैथेमेटिक शाप्ट नुमबर त्री एचसे फैंड लसीम प्रेक्टिसेट 14 अब इसमें क्वेशन नुमबर सेवन है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेर करें और बिल आइकाउन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए तो कुष्टन नुमर ऋंबर सेवन क्या है देखें दोडोक्ट आफ्टू टो डीजिट नमबर्स दो ग्यामस ऐसे है जिनका यकट्प्रोड़ान है एक जोकशन दोनों का थैस को मनी एक री है तो वाट इस देर LCM तो जो इसके पहले हमने कॉर्शन सॉल किया था सेम उसी में सॉल करना है HCF into LCM is equal to product of numbers numbers का product तो product of numbers यहाँ पर दिया गा है product of two numbers अब चाहें वो कितने वी डिजिट के हो two digit numbers two digit two numbers हैं तो उनका product हमें दिया गया है 765 और उन में से उन दोनों number का HCF और LCM इन में से हमें HCF दिया गया है 3 LCM हमें नहीं पता है तो 3 into LCM तो LCM और 3 इन दोनों में multiplication है तो अगर हमें LCM क्योलिफाइड करने हैं तो multiplication का जो 3 है right hand side में यहाँ पे division में आएगा तो 765 को 3 से divide करिए हमें LCM मिल जाएगा तो 3 2 the 6 3 5 is a 15 16 minus 15 1 3 5 is a 15 255 जो होगा उन दो numbers का LCM होगा जिन दो numbers का HCF 3 है और उन दो numbers का product 765 है question number 8 देखिए क्या है a trader has 3 bundles of string 392 meter 308 meter and 490 meter long what is the greatest length of string that the bundles can be cut up into without any left over string अब यहाँ पर एक हम example समझ लेते हैं शायद आपको question समझ में आ गया होगा कि एक trader के पास 3 bundle है string की और उनकी length 392 meter 308 meter और 40 meter है अब हमें ऐसे इन तीनों का cut करना है जो की length greatest हो और without any left over string मतलब cut करने के बाद सभी part जो हैं वो equal होंगे और कोई भी किसी भी bundle में जो part है वो remaining नहीं रहेगा मतलब कि समझो हमें यहाप एक 3 string लेते हैं और तीनों की length जो हैं वो अलग-अलग है समझो यहापे इसके length सबस 30 meter है अब यहापे इसके 10 meter है सबस या 20 meter है सबस और इसके 50 meter है तब देखिए इनको हमें cut करना है 30 meter की जो length है उसे हमें cut करना है समझो हमने 1,1,1 meter को cut कर लिया तब 30 meter में 30 equal parts हो जाएंगे अब अगर हमने 5 meter से cut कर लिया तो 6 equal parts हो जाएंगे अब अगर 12 meter से अगर हमने cut कर लिया तो equal parts यहाँ पर कितने होंगे 12 to the 24 दो equal parts होंगे और 30 minus 24 6 meter का एक part यहाँ पर remaining रहेगा तो ऐसे remaining नहीं होना चाहिए तो हमें highest length find करनी है कि जिसमें हम इन तीनों को भी divide कर सकें cut कर सकें और left over नहीं होना चाहिए मतलब कि कोई भी string जो है वो left नहीं होने चाहिए कहें पे भी तो इसलिए हमें क्या find करना होता है तो इसलिए हमें ऐसा number कि जिस number से 30 को divide हो जाए 20 को भी divide हो जाए अब दिखें जिस से divide होगा 30 को उस number के ही अगर हम equal part करेंगे तो complete equal part हमें मिलेंगे अगर 10 meter का एक part हम कर लिया तो 10,3,30 15 meter का कर लिया तो two parts होंगे तो जो equal part करने है तब हमें length जो है वो सभी की equal होने चाहिए और उस number से 30 को divide होना चाहिए 30,20 और 50 इन तीनों को divide होने वाली highest length होने चाहिए तो highest है तो इन तीनों numbers को जिस number से divide हम करेंगे वो number highest होना चाहिए इसका मतलब इन तीनों का हमें HCF find करना है तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि 392 308 और 490 इन तीनों numbers का भी हमें highest common factor find करना होगा तो अब इन तीनों का highest common factor find करने के लिए जब तक इन तीनों को divide होता है तब तक हमें divide करना है अब तीनों को देखिए ये सभी even numbers है तो 2 से divide होगा 2 अज़ा 2 3-21 2 9 ज़ा 18 2 6 ज़ा 12 2 अज़ा 2 2 5 ज़ा 10 2 4 ज़ा 8 2 ज़ा 4 2 4 ज़ा 8 2 5 ज़ा 10 अब यहां पर odd number मुल गया तो 2 से divide नहीं होगा अब 3 से हमें check करना है देखिए prime numbers 2, 3, 5, 7, 11, 13 इन से हमें check करना है अब 3 से 6 plus 1, 7 plus 9, 16 3 से divide नहीं होगा 5 से अगर divide करना है तो unit plus में 5 होना चाहिए 5 से नहीं होगा अब 7 से हम check करेंगे divide होता है या नहीं तो 7 से check करने के लिए हर एक number को divide करके ही देखना पड़ेगा तो 7 to the 14 19 minus 14, 5 रहेगा 7, 8, 56 तो इसे 7 से divide होता है 7 to the 14 15 minus 14, 1 7 to the 14 7, 3, 21 7, 5, 2 7 से इन तीनों को number तीनों number को divide हो रहा है तो अभी हमें तीनों को 7 से divide करना पड़ेगा तो 7 to the 14 7, 8 जा 56 7 to the 14 borrow 1 7 to the 14 7 3 जा 21 24 minus 21 3, 7, 5 जा 35 अब देखे 22 और 32 इन दोनों numbers को इसको 2 से होता है लेकिन इसे 2 से divide नहीं होगा 11 से इसे होता है लेकिन 35 को नहीं होगा तो इसका मतलब इन तीनों numbers को divide होने वाला कोई भी number हमें यहापे नहीं मिलगा सिवाए 1 के तो 1 से तो हमें divide नहीं करना है तो इन 3 का भी divide नहीं करना है तो HCF जब find करना होता है तब 3 को जब तक divide हो तब तक divide करिए और जो यहां पर factor मिले हैं उनका multiplication करिए 2 x 7 14 होगा highest common factor तो HCF of 392 308 and 490 is 14 तो highest length of string highest length of string that can be that the bundles can be cut that the bundles can be cut up into without any Pvdowट ने लेफ्ट आपर एनए लेफ्ट ओर इस फोनटिन मेतरthe last question दिखिए इस चाप्टर का drunk at which toe consecutive event numbers your and LCM of 180 जो दो consecutive up consecutive जो नम्बर हैगा इंव नमबर हुआ और फोर यह दो कोशिक्टिव यह नमबर से फोर और सिक्स यह इस जाने वाले ग्लड़ सकते हैं। इस्का मतलब लिस्ट कमन। multiple तो जिन दो numbers का यह है यह LCM है उन दोनों numbers से 180 को completely divide होना चाहिए 180 को completely divide होगा अब हमें क्या करना है कि इसके divisors find करना है factors भी हम कह सकते हैं divisors of 180 तो अब देखिए जो LCM होता है तो हम यहां पर 15 ले लिया और 10 ले लिया तो इन दोनों का जो LCM होगा वो 30 होगा तो 30 LCM है अब जिन दो numbers का है वो दो numbers 30 के divisors है तो 15 से भी 30 को divide होता है 10 से भी होता है तो 180 के हमें पूरे सभी जो divisors है वो find करना है उन में से दो ऐसे जो divisors जो even है और consecutive है उनका LCM 180 होगा तो अब ऐसे दो numbers find करना है तो अभी सभी हम diviser find करेंगे तो अब 2 180 का diviser है फिर 3 से भी completely divide होता है 3 की divisional test है add sum of digits करिए 8 plus 1 9 plus 0 9 9 को 3 से divide होता है तो 180 को भी 3 से divide होगा फिर 4 से भी divide होता है क्योंकि last two digit number जो है उसे अगर 4 से divide होगा तो इस number को 4 से divide होता है फिर unit place में 5 है sorry 0 है तो 5 से completely divide होता है अब 2 और 3 से अगर divide किसे number को हो रहा है तो 6 से भी होता है फिर उसके बाद 8 से अगर divide करना है तो तीनों numbers को मिला के जो number होगा उसे हमें divide करना होता है तो 8 से यहां पर divide नहीं होगा फिर हमें check करना है 8 9 9 से भी होता है 9 की divisibility test यह है sum of digit करिए 8 plus 1 9 9 plus 0 9 9 से divide होता है तो 9 से divide होगा अब अगर 5 और 2 से divide हो रहा है तो 10 से होगा यहां फिर unit place में 0 है तो 10 से divide होगा अब यहां पर 11 से इसे divide नहीं होगा 12 से 3 और 4 से divide हो रहा है तो 12 से divide होता है फिर 15 5 और 3 से divide हो रहा है तो 15 से होता है अब 15 से अगर divide हम करता है तो इसका 12 अंसर आएगा तो 15 और 12 का multiplication 80 आता है तो 10 से इस divide करिए next number हमें मिल जाएगा जिससे इसे divide होगा 18 फिर 9 से divide करिए next जो नंबर है वो जिससे divide होगा वो हमें मिल जाएगा 20 फिर 6 से divide करिए 30 फिर 5 से divide करिए 5 3 सा 15 5 6 सा 30 36 अब देखे इन में से आगे के नंबर divide पाइंट करने से पहले ही हमें यहां पर आंसर मिल चुका है 18 और 20 इन दोनों का अगर हम ELCM find करेंगे तो हमें answer 180 मिल जाएगा 18 से भी 180 को divide होता है और 20 से भी 180 को divide होता है तो यह जो दो numbers हैं वो consecutive even numbers भी हैं क्योंकि इन दोनों है difference 2 का ही है तो 18 के बाद next आने वाला even numbers 20 भी है तो जो answer है वो हमें लिखना है कि टू numbers are टू numbers are 18 and 20 तो यह होगा इसका answer तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अब chapter number 3 खतम हो चुका है नेक्स्ट वीडियो में हम chapter number 4 angles and its and pairs of angles यह chapter हम next video में देखेंगे ठीक है thank you